आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूं बहुत ही अच्छी गर्मियों के एक बहुत ही बढ़ी है सब्जी जिसे अर्भी बोलते हैं आज मैं आपके लिए ये अर्भी अजय बनाई है और पियारे करते हैं हम लोग के लिए देखते हैं इस अर्भी कहा हम कैसे बनाते हैं कि यह देखिये मैंने यह 300 ग्राम अर्वी ईबालके रख ली है दो सीटि लगाके अर्वी उबल जाती है अगर अच्छी अर्वी है तो दोसीह पर जाएमागी अगर ज्यादा वैसी है उसको 3 मी लगती चार भी लगती है यह हमारी देशी अर भी है जो बहुत जल दिलबल जाती है अब इनको हम लोग चाहे तो आप गोल काट सकते हैं मैं इने लंबाई में काट आए कि इतनी अच्छी अर भी है कि हमारे चक्कु एकडम है इसके अंदर गड़ जा रहा है कि एकडम वाइट अर्भी है हमारी है अगर आपकी अर्भी लंबी है तो इसको इस तरह दो पीस में भी कट कर सकते हैं अगर देखें हमारी सारी अर्भी कटके त्यार हो गई है चलिए अब हम इस कौम चलते हैं अपना कुकिंग प्रोस्टेश के चलिए एक चम्मच छोटा मैं इसके अंदर डाल रहे हूं अजवा है अधी चोटी चम्मच हम डाल रहे हैं इसके अंदर खेंग मैंने इसले गैस बंद करी होई है और यह हम डालते हैं इसके अंदर अल्डी यह दालता है हम इसके अंदर धनिया पाउडर लाल मेच का पाउडर गैस को ओन करेंगे हुआ है हमारे सारे मसाले थोड़ा भुनेंगे हुआ है कि इनका कच्चापन निकरे जाए है अगर ग्रेट किया है वह मटा हुआ है हमारे मसाले भुन गए है अब इसके अंदर डाल देंगे अर्वी बहुत ही जट्टत और बहुत ही असान है अर्वी को बनाना अब यहीं पर हम लोग इसके अंदर डाल देंगे अपना घर का पिस्तावा अंचूर का पाउडर अब हम इसके अंदर आधी चमच अपने डाले पानी हम बिल्कुल ने डालेंगे इसके अंदर कितना बढ़िया अर्वी ने सारी मसालों को आपस में विप्टा लिया है तब अच्छी तरह कोटिड होगें अब हम गैसी फ्लेम को करेंगे सिम थोड़ा साइस को हम ढख देंगे कि जो हमारे मसालों का आरोमा है वो सब्जी के अंदर अर्वी के अंदर अच्छी तरह कोट हो जाए और उसकी स्मेल भी उसके अंदर बरकरागे और इसको थोड़ा सिंग पे पाच मुन के लिए रखेंगे कितनी सब्सक्रास हमारी आप इसको मसाला अर्वी भी कह सकते हैं अब इस स्टेज पे मैं इसके अंदर एक यह डालूँगी हरिमिज कट्यूई वारिज कट्यूई और यहां पर ही हम लोग डाल देंगे इसमें धनिया मेरको अर्वी के अंदर जो यह हमने लादी हरिमिज थोड़ी कच्ची कच्ची ही खाने में अच्छी लगती है और उसका क्रण्च रहता है जैस को हम बन कर देंगे और लीजिए हमारी मसाला अर्वी बनके तैयार हुएगा अब अब अच्छी और किती तेस्ती जो दिखने में इतनी बढ़िया लग रही है मेरे तो मूह में पानी आ रहा है और अगर आपको मेरी रेस्पी इस तरह से बने जटपट पसंद आईए तो प्लीज इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्स्राइब कीजिए अब आप इ अब दो